नमस्कार दोसों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शुभी को बता दे कि आज कोई है विडियो आप शुभी के लिए बहुत ज़्यादा महत पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली है जिया दोसों तो दोसों आज के विडियो को आप बिल्कुल ह की मिशना करें और इन्हें शुरूश लेकर अंद तक जरूर देखेगा शादी दोसों वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्ष में शच्चे मन से जय शन्देव जरूर लिखेगा बगवान शन्देव आपके शबी कश्टों को आने से पहले हैं खद्म कर देंगे तो चली द पहले दोसों अगर आप वभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो दोसों सब्से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी शायड में लगे बेल आइकन को भी प्रीश कर दें ताकि दोसों आने वाली शबी परकार की ज्यान वर्दक वीडियो आप आप शिभी तक हुद से पहले पहुंश चाहिए दोसों वीडियो को प्रारम करते हैं दोसों आप लोग ने अपने जीवनकाल में पिछले शमांत्राल में हर मोशम को देखा है आपने हर मोशम को जहला भी है यहां पर हम आपको मोशम यानि शमय की बात कर रहे हैं दोस्तों मोशम का मतलब शमय है दोस्तों आपको बता दी कि आपने हर तरह की मोशम को देखा है हर शमय में हर परकार की पिस्ति और सिच्विशन को जहला भी है अपने जियोन में अच्छा भी देखा है तो आपने अपने जियोन में बुरा भी जरूर देखा है दोसों आपने अपने जियोन में खुश्या जहां देखी है वहीं अपने जियोन में गं भी आपने देखा है दोसों पिछले शमिंत्राल में आपने उम्मिद भी रखी है आपने अपने उम्मिद लगाई बेठे हैं कि आने वाला हमारा कल बहुत ये अच्छा होने वाले हैं आपने सोचा है कि आने वाले शुम में हमारी किशमत जरूर बदलेगी और आप अपने मन में ये सोचते रहते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपने पिछले शमें द्राल में यह भी सोचे हैं कि आने वाले शमें में हमें पहतरी परिणाम जरूर देखने को मिलेंगे शाति आपको बता दें कि दुख में दर्द में चाहे आप कितनी भी तकलीफ में क्यों ना हो आपके चेहरे पर मुश्कुराट हमेशा बनी रहती है दोस्तों आप अपने दुखों को किशी के शात व्यक्त नहीं करते हैं या पिर कर भी नहीं पाते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपके मन में बहुत कुछ करने की इकछाएं होती है। कारी को देखते हुए पीछी must चाहते हैं या फिर कहीं पर जानते हैं जो भी आप यजी है वो आपकी मंजिल नहीं है आपने जोन में अभी भी शंतुष्ञ नहीं आपके बड़े शपने हैं आप बड़े उजायों पर जाना चाहते हैं ऐसी आप कोशिश भी हमेशा कर रहे हैं आप बड़े लोगों को देखकर अपने शपनों को देखकर अपने मन में हमेशा एक्छा बनाते रहते हैं कि हमें अपनी मंजिल एक ना एक दिन जरूर मिलेगी और आप जहां हैं वहां पर आप खुश नहीं हैं लेकिन दोस्तों यहां बात भी बिल्कुर शाते हैं कि आप लोगों ने कोशिश करने में कोई कसर ने छोड़ी आप से जितना हुश्चका आप जितना प्रयाश कर सकते थे आपने पूरा प्रयाश किया पूरे हिर्दे से दि जो आज भी पूरे नहीं हुए हैं आज भी अदूरे हैं और उनको प्राप्त करने की जो ललक है जो तमना है वो आपके अंदर अभी भी है इसके साथ ही दोस्तों हम आपको बता दें कि आप जिनके लिए महत्मुन कारी को छोड़कर उनके शाहता करते हैं दिलो जान से उनकी हेल्प करते हैं आखिर वो ही आपको धोगा दे देते हैं और जब आपको उनकी जरत पड़ती है तो दोस्तों पीट पीछे करके आगे चल देते हैं इसके साथ हम आपको बता दी कि आपकी जोन में कुछ यसी भी गटनाई गटी तो भी है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देती है और बहुत ही ज़्यादा दर्दना घटनाई भी गटी है यहां तक कि कभी-कभी आप अपने पूरु श्रमय को याद करके बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाते हैं कभी आप अकेले में बेटते हैं तो यह सोचते हैं कि आपके जुन में जो आप करना चाहते थे जहां पर आप पहुँचना चाहते थे, वहां पर अभी भी पहुँच नहीं पाए हैं, इसके लिए आप पूरी कोशिज भी कर रहे हैं, आप अपनी मंजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, क्या हुआ कौन सी वज़ा है, कौन सा कारण है, जिससे आपको शबलता अभी तक नहीं पा रहे हैं, तो दोस्तों आपको बता दें, कि इसे बहुँच ची कारण हैं, लेकिन कुछ मुख के कारण हैं, जिनकी वज़ाशे आप अपने लक्च तक, अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, पहला कारण है दोखा, दोस्तों आप अपने जिवन में, ज कि दोंसमें जलत बाजी और उतावले शेकारी करते हैंदू हैं उसके कारण भी आप अपने मलजिल को expands करते हैं और आपके जीवन में में ठाप प्रितंति का निर्मान हो या हूरा हुरा है लेकिन दोस्वम आपको बिता दी कि जो बीद गया शो बीद गया अब उश पर आग को विचार करने की जरत नहीं है उशे तो आप ठीक नहीं कर सकते लेकिन एक बात तो सच है कि बितावश्व में आपको बहुत कुछ शिखा गया है और अपने जरूर कुछ अच्छा नुभ कौन बीच में रहकर अच्छी बातें करते हैं और पीट पिछे कौन बुराइयां करते हैं अब आपको श्वी परकार की सिख को लेने के बावजूद जियोन में आगे बढ़ने की जरते हैं और आप आगे जानते हैं आपको केश्व परिडाम देखने को मिलेंगे तो दोस् में आपके प्रश्यानियों कंतो होगा कि यह मष्यर में घ्लीक विल रहा है दोस्तों आपका पूरा वक्ता दिरिये अनिकी ने कार्यों cash आघा सब्सक्राइब कार्यों i同時 पीन जट्रीक प्रशाने वाले हैं दोस्तों यह में आर्तिक स्थी भी आपकी ब्यातर रहेंगे इसको प्राण है अगर आपके शावधनी को लेकर बाज करें तो यह में आयके साथ साथ खर्ची भी बढ़ेंगे अपनी फिजुलकरजी पर आपको यश्में अंकुछ लगाना चाहिए दोस्तों किसी खास प्यक्ति के दोरा ही आपको कुछ नौक्षान यश्में होशकते हैं तो दोस्तों यश्में बेतर होगा कि भारिश पर कुछ आपको दूरी रखना चाहिए दोस्तों प्रसृती को कुरोध के बज़ाए शांती पूं तरीकेशी निप्टाएं तो आपके लिए ज़्यादा कुछ रहेगा और इसका प्राद दोसे यश्मे आपके लिए जयसे में होंगे आपको बता दे कि किसी के भी शाथ मिल जुल कर काम करना आपके लिए मुश्किल हो शकता है दोस्तों यश्व में आप अपने विचारों पर अड़े रहने के वज़शे किसी के साथ भी आपका एक मत नहीं होगा इसलिए खुद ये काम को पुरा करने के आप कोशिश करें ये आपके लिए बैतर होंगी दोस्तों यदि आप नया घर खेदना चाहते हैं या फिर नया घर को शिफ्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों इन बातों में देरी होशकती है यश्व में आपको धहरी रखने की आवशकता होंगी और इसको प्राम दोस्तों याश्म में आपके लिए समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों आपकी राश्ची के लिए जो समय होंगे जो गरह हिस्तिती होंगे याश्म में बहुत ही उत्तम समय होगा बहुत ही अच्छे गरह हिस्तिती होंगी दोस्तों याश्म में बता दें बोज मस्ती के शमय समय को यश में वश्त ना करें ये आपके लिए व्य flattery होगी क्योंकि दोस्तों य। य शमय को बिल्कौल नगवाय और अपने कारियों के प्रति अपने धियान को केंद दोस्व, अब इशे के शाद बात करते हैं कि अब आपको अपने जुनकाल में कौन से उपाएं को करना चाहिए ताकि दोस्तों आप शुबी की जुनकाल में जो भी परिशनियां हो चुकी है वा जुनकाल में दोबारा ना हो और आप शुबी का जुनकाल धीरे धीरे बदल जाए तो दोस्व इने के लिए बहुती खाश उपाई हम आप शुबी के लिए लेकर आए हैं दोस्व आप इने द्यास शुनई का जे दोसों आप कभी भी आर्थिक रूपशे परिशान नहीं होंगे और जो भी आपकी जुनकाल में श्रमश्याई थी आर्थिक जत्यों को लेकर दोसों इंशे वह श्रमाप्त हो जाएंगे इश्गुप्रान दोसुम आप श्रभी को बता दे कि भवश्य पूरान के अनुशार गोमाता के प्रिश्ट्र देश यानि पीठ में ब्रमा का वाश होता है गले में भगवान विश्णु बिरजमान रहते हैं भगवान शिव मुख में रहते हैं तथा मद्य भाग में शबी देवताओं का वाश होता है दोसों गव माता का रोम रोम मार्श्यों का ठिकाना है तो मुश के अस्थान पर अनंतनाग का है शाते खुरों में शारे परवत शमाए हैं वहीं गोम त्र में गंगादी पवित्र नदियां गोमय यानि लक्ष्मी का वाश होता है माता के नेत्रों में शूरिय और चंद्र का वाश होता है दोस्वों कुल्यमला कल कहें तो गाय को पृत्वी ब्रामन और देवों का पर्तिक माना जाता है शब्षे बड़ा दान माना जाता था और दोस्तों गोहत्या को शब्षे बड़ा महापाप माना जाता है और दोस्तों आपको अपने जुनकाल में आशे एक उपाई करना है कि दोस्तों जो भी आप खाना खाते हैं खाने की जो प आपका जिवन धीरे-धीरे बदल जाएगा जया दोसों तो उम्मीद करतें कि आज को यह वीडियो आप शुभी को पशनाया है तो दोसों पशनाये तो लाइक करें शादी चनल पर नहीं है तो चनल को जरू सब्सक्राइब करें धन्यवाद